आज मैं आपको टेबल मेट बनाना बताऊंगी उन से यह देखिए यह मैंने नॉट बनाई है और यह मेरे टोचेट से बताऊंगी अब यह नॉट इसके अंदर डालेंगे और हम साथ कड़ी की चेन बनाएंगे आप छे कड़ी की भी बना सकती है यह अब हम इसी इस तरह से जोड़ देंगे और हम इसके अंदर से इसे निकालेंगे इसको हम पूरी तरह से कवर कर देंगे पूरा राउंड आ जाए देख लें आप की कटोरी जैसी शेप ना आए बावल जैसी सीधा सिधा ना चाहिए यह देखें यह हो गया है कवर अब हम इसे यहाँ पर इस तरह से बांदेंगे और यह तो खड़ी की च कि अब हम उपर बना रहे हैं तो इसमें हमें ज्यादा चाहिए रम बीच-बीच में कहीं कहीं पर यह दो बार नेकालेंगे एक मेंसे और कहीं कहीं पर हम एक ही लेंगे यहां पर मैं दोबार निता लोगी इसी तरह में बनाखें आप अगले में भी बनाए इससे आप को ज्यादा बनाने टीस की बार भी बनाने चौक में भी तो थीन शोड़ कर एक मिक। भार निकालने यह देखिए यह बन गया है अब हम इसमें से एक बार पहले आप दो पड़ी की छेन पनाएं और इसमें से छे बार निकालें एक में से दो तीन चार पांच छे बार हो गया अब हम चेन बनाएंगे चार पड़ी की चेन बनाएंगे और यह हम एक दो छोड़ देंगे तीसरे पर बनाएंगे इस तरह से अब हम फिर से यह बनाएंगे चार पड़ी की चेन बनाएंगे और हम यह दो छोड़ कर तीसरे पर हम फिर से इस तरह से छे बार निकालेंगे दो बर तीन चार पाँच छे इसी तरह से हमें चार कॉर्णर बनाने तो चार कॉर्णर पर हम इसी तरह से बना लेंगे एक में से छे बार निकालेंगे फिर चार कड़ी की चेन बना कर इस तरह से बना लेंगे यह देखिए यह मैंने बना लिए इसके चार कॉर्णर बन गये इसी तरह से अब जो हमने यह छे बार निकाला था इसके हम बीच में से फिर से छे बार निकालेंगे तीन चार पाँच छे बार हो गया फिर से हम चार कड़ी की चेन बनाएंगे आप पहले यह इस तरह से जोईन किया था अब एसको इसके बीच senza और हो और हम फिर से चार कड़ी की चेन बनाएंगे काङभा मुप हमेहसे निकीन्य definite है तटकर प्रताङब फिर्से चार काड़ी की चेन बनाएंगे और इसे जो हमने ये अगले छे बनाया उनके बीच में से अब फिर से छे बार लिका लेंगे अब हम फिर से चारगडी की चेन बनाएंगे इसे हम इसकी बीच लेंगे इसे चारगडी की चेन बनाएंगे और इसके बीच से निकालेंगे फिर एक तो तीर चार बार ये निकाल लिया और इसके बीच से निकालेंगे इसी तरह से बनाना है हमें ये पूरा ये देखें ये मेरा इस तरह से आएगा ये इस तरह से बनता जा रहा है और इधर मैंने पहले ये दो जाली बनी थी अब ये तीन बन गई है अब अगले पर चार बनेंगी हमें यही करना है यहां कॉर्णर पर हमें जो हमने ये छे निकालते हैं उसके बीच में से हर बार छे निकालना है छे बार ये छे हो गया अब हम चार की जाली बनाएंगे चेन बनाएंगे और इसे हम जो ये इधर जोड़ी हुई है ये इसमें जोइन कर देंगे फिर हम चार की चेन बनाएंगे चार कड़ी की और जो ये है इसमें जोइन कर देंगे फिर हम चार कड़ी की चेन बनाएंगे और अगली में जोइन कर देंगे अप्सक्वड़ी पीज कर देंगे जो भी कर देंगे आएंगे ठीक चेनगे कि ते कि यह फिर देखके यह मारा कॉर्ण पर इस जल रहा है और यह अब हमारी यहां पर चाहर जाली नहीं फो रहे इस तरह में बड़ते जाएगा अगली बार यहां पर पान्च जाली हो जाएगी और यह हमारे छे ही चलते रहेंगे कॉर्णर पे और यह आपका बड़ा बनने के बाद स्क्वेर शेप में आ जाएगा यह इसी तरह से कंप्लीट हो जाएगा अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आयो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए नमस्का